नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग देखेंगे commerce यानी वाणिज्य से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो सभी परीक्षाओं में आने की संभावना है। A wholesaler as an intermediary is a link between, थोक व्यापारी मध्यस्थ के रूप में एक कड़ी है। ए निर्माण एवं उपभोक्ता के मध्य, बी निर्माता एवं भंडारी के मध्य, सी निर्माता एवं फुटकर व्यापारी के मध्य, डी फुटकर व्यापारी एवं ग्राहक के मध्य। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, manufacture and retailer, निर्माता एवं फुटकर व्यापारी के मध्य। होलसेलर निर्माता एवं फुटकर व्यापारी के मध्यस्थता के रूप में एक कड़ी है। दूसरे शब्दों में कहें तो थोक व्यापारी ही वह कड़ी है जो निर्माता एवं फुटकर व्यापारियों को जोड़ने रखने का कार्य करती है। इसी प्रकार फुटकर व्यापारी उपभोक्ता एवं थोक व्यापारी के मध्य जुड़े हुए कड़ी का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैकग्रेगर ने प्रतिपादित किया एक सिद्धांत, वाई सिद्धांत, एक्स और वाई दोनों सिद्धांत, उसके बाद डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक्स और वाई सिद्धांत दोनों दिया था। डगलस मैक मैकग्रेगर ने के धाराओं के आधार पर एक्स और वाई में बांटा था। इन्होंने वर्ष 1960 ईस्वी में प्रकाशित हुई अपना विचार प्रस्तुत किया था, जिस पुस्तक का नाम था the human side of the enterprises. Next question, Hawthorne परीक्षण इनके द्वारा किए गए थे। George Elton Mayo, George Elizabeth Mayo, George E Jane Mayo, George Mayo. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, George Elton Mayo के द्वारा किया गया था। हॉथोर्न परीक्षण प्रोफेसर जॉर्ज एल्टन मेयो के द्वारा 1927 से लेकर 1932 ईस्वी के मध्य किया गया था। अमेरिका के शिकागो शहर के पास स्थित हरनोत नामक जगह पर स्थित वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी में काम करने वाले हजारों मजदूरों पर परीक्षण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनौपचारिक समूह का निर्माण करने की व्याख्या करने वाले सिद्धांत में निम्नलिखित में से किन्हें शामिल किया जाता है? ए समस्या का सिद्धांत, बी समानता अथवा संतुलन का सिद्धांत, सी विस्थापन का सिद्धांत, डी उपलब्धि की आवश्यकता का सिद्धांत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसमें हो जाएगा बी, ए और बी दोनों। तो यहाँ हो जाएगा ए और बी दोनों, ए और बी दोनों, जिसमें अनौपचारिक समूह का निर्माण करने की व्याख्या करने वाले सिद्धांत में साम्यता का सिद्धांत तथा समानता अथवा संतुलन के सिद्धांत को शामिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से द्वितीयक आंकड़ों के स्रोत नहीं है? ए इंटरव्यू यानी साक्षात्कार, बी प्रश्नावली, सी प्रक्षेणक प्रेक्षण, और उसके बाद डी अप्रकाशित थीसिस, ई वार्षिक प्रतिवेदन। तो इसको हम लोग मिलाएंगे तो हम लोग का हो जाएगा option number D, A C B. तो यहाँ से मिलाते हैं तो ए इंटरव्यू, बी प्रश्नावली, सी प्रेक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन टेलर द्वारा विनिर्दिष्ट योजना कार्यों के साथ संबंधित नहीं है? Route clerk, time and cost clerk, inspector, disciplinarian. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, inspector. W F Taylor ने फैक्ट्री प्रबंध के कार्य के मुख्य दो भागों में विभाजित किया है, नियोजन विभाग और उत्पादन विभाग। नियोजन विभाग में route clerk, instruction card clerk, time and cost clerk, discipline officer. और उसके बाद सी में उत्पादन विभाग में gas boss, speed boss, rear boss, inspector आदि आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संगठन का परंपरागत सिद्धांत एक संगठन को मानता है खुली व्यवस्था, बंद व्यवस्था, तकनीकी व्यवस्था, समष्टि व्यवस्था। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, close system यानी बंद व्यवस्था।
संगठन का परंपरागत सिद्धांत एक संगठन को बंद व्यवस्था मानता है। संगठन के परंपरागत सिद्धांत के अंतर्गत कार्यरत व्यक्तियों और कर्मचारियों के मध्य विद्यमान संबंध एक प्रकार से सीमित होता है, जो बंद व्यवस्था को इंगित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तनाव के प्रबंध का तंत्र नहीं है? परित्याग, संरचना, संज्ञानात्मक उपचार, कार्य समृद्धिकरण, नेटवर्किंग। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, result out, परित्याग। तनाव प्रबंध और विकास के विचार पर आधारित है। तनावग्रस्त के लिए एक सीधी प्रक्रिया नहीं है। तनाव प्रबंध की तकनीक सैद्धांतिक प्रतिमान के अनुसरण के अनुसार भी भिन्न हो जाएगी। इसमें शामिल है जैसे ऑटोजेनिक प्रशिक्षण, संज्ञानात्मक थेरेपी, कलात्मक अभिव्यक्ति, विश्राम तकनीक ईटीसी है। Next question, F W Taylor called as military type of foreman to. F W Taylor ने सैनिक जैसा फोरमैन किसे कहा है? आदेश की एकता, नियंत्रण का विस्तार, विधायन का अधिकार, विभाग। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, unity of command, आदेश की एकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलर के विभेदित उजरती कार्य योजना प्रदान करती है कि ए सभी कामगारों को कार्य भिन्न परिणाम सौंपना चाहिए, बी सभी कामगारों को विभिन्न समयावधि में रखना चाहिए, सी मानक के अधिकार उत्पन्न करने वाले कामगारों को उनसे जो मानक से कम उत्पन्न कर रहे हैं तुलना में अधिक मजदूरी मिलनी चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मानक से अधिक उत्पन्न करने वाले कामगारों को उनसे जो मानक से कम उत्पन्न कर रहे हैं तुलना में अधिक मजदूरी मिलनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, फुटकर विक्रय से संबंधित अवधारणा को नूतन फुटकर विक्रेताओं के उद्भव की व्याख्या करती है, कौन सी परिकल्पना कहलाती है? ए उत्पाद जीवन चक्र, बी चुनिंदा सेवाएं, सी फुटकर जीवन चक्र, डी फुटकर व्यापार पहिया या चक्र।
इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, wheel of retailing यानी फुटकर व्यापार का पहिया या चक्र। इसमें होता है फर्स्ट क्वाड में कम कीमत, कम मार्जिन और कम ख्याति। सेकंड में होता है तीव्र निर्गमन, ऊंच मूल्य, ऊंचा मार्जिन और ऊंची ख्याति। उसके बाद थर्ड में होता है प्राय अधिक मूल्य, प्राय अधिक मार्जिन, प्राय अधिक ख्याति। और फोर्थ में होता है एक नए बाजार में प्रवेश करने वाले या उद्योग को इस सभी प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है। यही व्हील ऑफ रिटेलिंग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि अंत व्यक्तित्व संबंधों का जाल जो कि लोगों का एक दूसरे के साथ संबंधित हो होने पर उत्पन्न होता है अनौपचारिक संगठन है, तो फिर बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा अनौपचारिक संगठन नहीं है? कारखाना समूह, ग्राहकों का समूह, छठी मंजिल समूह, उसके बाद शुक्रवार शाम बाउलिंग समूह। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, customer group यानी ग्राहकों का समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकल स्वामित्व व्यापार में एकल स्वामी की देयता डैश डैश होती है। द्वितीयक यानी द्वयम, सीमित, असीमित, संयुक्त देयता, समानुपाती देयता। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनलिमिटेड यानी असीमित। एकल स्वामित्व व्यवसाय में व्यवसाय के स्वामित्व की देयता असीमित होती है। व्यवसाय में कुल पूंजी व्यवसाय के एक मात्र स्वामी के द्वारा लगाई जाती है। Next question, which of the following is the advantage of sole proprietorship? निम्नलिखित में से कौन सा एकल स्वामित्व का लाभ है? गठन में आसानी, संचालन में लचीलापन, न्यूनतम विनिमय, उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी हो जाएगा। चार्ल्स इन गस्टरवर्ग के अनुसार एकाकी व्यापार वह व्यापार है जो एक व्यक्ति द्वारा ही प्रारंभ किया जाता है तथा वही व्यक्ति उसका संचालक कर उसके लाभ हानि का पूर्ण उत्तरदायी होता है। एकाकी व्यापार के कुछ प्रमुख लाभ हैं, जैसे गठन में आसानी होता है, संचालन में लचीलापन होता है, उसके बाद न्यूनतम विनिमय होता है, प्रारंभ करने में कम कानूनी प्रक्रिया होता है, उसके बाद व्यापार गोपनीयता में आसानी होता है। नेक्स्ट उसके बाद होता है ग्राहक के ग्राहक से सीधे संपर्क में आसानी होता है। उसके बाद रुचि और योग्यता का पूर्ण लाभ होता है। इसमें हानियाँ जैसे असीमित उत्तरदायित्व, पूंजी की सीमितता और सीमित व्यक्ति को व्यक्त योग्यता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह व्यक्ति जो लाभ अर्जित करने के लिए माल अथवा सेवाओं को उत्पादित करने का जोखिम उठाता है उसे कहते हैं उद्यमी, पेशेवर, व्यापारी, निवेशक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इंटरप्रेन्योर यानी उद्यमी। केसन के अनुसार एक ऐसा व्यक्ति जो सीमित संसाधनों का समन्वय करके न्यायोचित निर्णय लेने की विशेष क्षमता रखता हो उद्यमी कहलाता है। उद्यमी की प्रमुख विशेषताएं हैं जैसे व्यापार उन्मुख प्रवृत्ति, नवाचार की योजना, जोखिम उठाने की क्षमता, रचनात्मकता, उसके बाद परिवर्तनों का परिणाम, एक निश्चित जीवन शैली, कम जोखिम। उद्यमी जन्मजात नहीं वरन एक अर्जित प्रतिभा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकल स्वामित्व संगठन के दोषों में से एक है असीमित दायित्व, गोपनीयता, प्रबंध की निम्न लागत, उसके बाद डी उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A unlimited liabilities, असीमित दायित्व, जिसमें पूंजी के सीमित साधन, अस्थायी अस्तित्व, असीमित दायित्व, असंतुलन प्रबंध आदि आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकल स्वामित्व में स्वामी का दायित्व होता है ए नील कुछ नहीं, बी अनलिमिटेड असीमित, C limited to the his share उसके अंश तक सीमित, डी उसकी गारंटी तक सीमित नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनलिमिटेड असीमित। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ताओं के लिए कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व कौन से हैं? ए निष्पत्ति और परिवर्तन के लिए युक्ति संगत अवसर और उचित प्रणाली, बी विक्रेता बाजार के होने पर भी युक्ति संगत कीमत पर सामानों की आपूर्ति, सी व्यवसाय परिचालनों की दक्षता में सुधार, डी सुनने का अवसर प्रदान करना तथा सही शिकायतों का समाधान करना। निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनें। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी और डी, बी और डी। विक्रेता बाजार के होने की नियुक्ति संगत कीमत पर सामानों की आपूर्ति करना और उसके बाद डी सुनने का अवसर प्रदान करना तथा सही शिकायतों का समाधान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी संगठन की संरचना में स्वामित्व और प्रबंध में विच्छेद किया जाना कहलाता है। एकल स्वामित्व, साझेदारी, कंपनी, सहकारी समिति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कंपनी। एक कंपनी सामूहिक रूप से उन शेयरधारकों की होती है जो प्रबंध के द्वारा चुने गए निर्देशों के उद्देश्यों में विश्वास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यापारी संगठन के प्रारूप है एकल व्यवसाय, साझेदारी, कंपनी, उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, जिसके अंतर्गत कार्य, अधिकार क्षेत्र एवं उत्तरदायित्व का निर्धारण होता है। एकल व्यवसाय, साझेदारी, कंपनी, संयुक्त हिंदू परिवार, व्यवसाय आदि आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोपनीयता की दृष्टि से व्यवसायिक संगठन का कौन सा स्वरूप श्रेष्ठ है? एकाकी व्यापार, कंपनी, साझेदारी, सहकारी समिति। इसका राइट आंसर है option number A, single business यानी एकाकी व्यापार। गोपनीयता की दृष्टि से व्यवसायिक संगठन एकाकी व्यापार का स्वरूप श्रेष्ठ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकाकी व्यापार उन व्यवसायों के लिए उपयुक्त नहीं होता है। ए, जो कि आकार में बहुत बड़े हों। बी, जहां कम पूंजी की आवश्यकता होती है। सी, जहां जोखिम की मात्रा अधिक न हो। डी, जिनमें ग्राहकों पर व्यक्तिगत ध्यान देना आवश्यक हो। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो कि आकार में बहुत बड़े हों, ऐसे व्यवसाय से होता है। विशेषता इसकी, व्यवसाय में कम पूंजी होती है, जोखिम की मात्रा सामान्यतः कम होती है, व्यवसाय का आकार छोटा होता है, प्रत्येक ग्राहक पर व्यक्तिगत रूप से ध्यान रखा जाता है, व्यवसाय का संचालन व नियंत्रण स्वयं स्वामी द्वारा यानी मालिक के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकाकी व्यवसाय का दायित्व होता है असीमित, व्यवसाय की संपत्तियों का सीमित, सी उसके द्वारा लगाई गई पूंजी तक सीमित, डी इनमें से कोई नहीं। इसका right answer option number A, असीमित। सामान्यतः एकाकी व्यवसाय का दायित्व असीमित यानी अनलिमिटेड होता है, क्योंकि वही व्यवसाय का संपूर्ण पूंजी निवेश करता, संचालन करता, निर्णय करता तथा जोखिमों का निर्वहन करने वाला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है?
साझेदारी में साझेदारों की न्यूनतम संख्या चार होती है। बी, साझेदारी में साझेदारों की अधिकतम संख्या बीस तक हो सकती है। सी, एकाकी वास्तविक व्यवसायिक संगठन का सबसे प्राचीनतम स्वरूप है। डी, साझेदारी का पंजीकरण करना ऐच्छिक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साझेदारी में साझेदारों की न्यूनतम संख्या चार होती है। जैसे भारतीय साझेदारी अधिनियम के अनुसार साझेदारी व्यवसाय में साझेदारों की न्यूनतम संख्या दो होती है। नंबर दो, कंपनी अधिनियम के अनुसार बैंकिंग व्यवसाय में साझेदारों की अधिकतम संख्या दस, जबकि सामान्य व्यवसाय में अधिकतम संख्या बीस होती है। नंबर थ्री, एकाकी स्वामित्व वाला व्यवसाय व्यवसायिक संगठन का सबसे प्राचीनतम स्वरूप है। नंबर फोर, एकाकी व साझेदारी स्वरूप के व्यवसाय का पंजीकरण ऐच्छिक होता है, न कि अनिवार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यवसायिक संगठन का सबसे प्राचीनतम स्वरूप है साझेदारी, एकल व्यापार, कंपनी, सहकारी उपक्रम। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, sorry B, एकल व्यापार। एकल व्यापार व्यवसायिक संगठन का सबसे प्राचीनतम स्वरूप है, जिसका मालिक यानी स्वामी केवल एक आदमी होता है। स्वयं की पूंजी, लाभ हानि पूर्ण नियंत्रण, अकेले जोखिम वहन सब करता है वही, उत्तरदायित्व को अधिकता आदि इस पर स्वरूप की प्रमुख विशेषताएं हैं। थैंक यू फ्रेंड, अच्छा लगता है लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।